हेलो बच्चों, अब की बार 400 पार सीरीज में आपका भरपूर स्वागत है। आज हम एक और अति महत्वपूर्ण प्रश्न को सॉल्व करेंगे, तो चलिए उस प्रश्न को हम लोग सॉल्व करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये प्रश्न ऑलरेडी तेरह, सोलह, अठारह और उन्नीस में भी आ चुका है, प्लस में ये Board का मॉडल सेट में भी आ चुका है। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि ये आप इसे याद कर कर जरूर जाएं। चलिए प्रश्न को पढ़ते हैं। प्रश्न में क्या कहा जा रहा है हमसे, आधारित संरचना पर प्रकाश डालें, या पूछ सकता है आपसे आधारभूत संरचना किसे कहते हैं, या फिर पूछ सकता है आर्थिक आधारभूत संरचना का क्या महत्व है। कोई भी प्रश्न पूछे सभी का मतलब एक ही है। तो आंसर लिखना हम लोग शुरू करेंगे। क्या लिखेंगे? आधारित संरचना या आधारभूत संरचना का आशय वैसे सुविधाओं या सेवाओं से जो देश के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, यानी कि जिससे देश का विकास होता हो, जिससे लोगों का विकास होता हो, सुविधाओं में वृद्धि होती हो, ऐसे सभी संरचनाओं को हम लोग आर्थिक संरचना कहते हैं। जैसे स्कूल हुआ, हमारा रेल हुआ, पुल हुआ, ये सारा कुछ हमारा आधारभूत संरचना या फिर आधारिक संरचना के अंतर्गत ही आता है। क्या बोला जा रहा है? आधारिक संरचना की श्रेणी में बिजली, परिवहन, संचार, बैंकिंग, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, रेल, सड़क, ये सभी हमारा आधारिक संरचना के अंतर्गत आते हैं। क्योंकि आप ही सिंपल समझो, अगर लाइन नहीं रहेगी यानी कि बिजली नहीं रहेगी तो क्या कुछ काम हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। परिवहन, रोड नहीं सही से रहेगा तो हम लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा ही नहीं पाएंगे। सही से संचार मतलब हम लोग सही से कॉल ही नहीं कर पाएंगे तो फिर दूर का जो मैसेज है वो हम तक पहुंच नहीं पाएगा। अगर बैंकिंग सुविधा नहीं होगी फिर भी हमारा बुरा हाल हो जाएगा। उसी तरह अगर स्कूल ना हो, कॉलेज ना हो, अस्पताल ना हो तो रोगियों का इलाज भी नहीं हो पाएगा। इसलिए वैसा रचना जो देश के विकास में उल्लेखनीय भूमिका निभाते हैं उसे हम लोग आधारभूत संरचना कहते हैं। देश के विकास के साथ साथ आधारित संरचना का संबंध समानुपातिक है। कहने का मतलब देश को बढ़ाना है तो आधारित संरचना को वृद्धि भी हमें करना पड़ेगा। अगर हम चाहते हैं कि देश की वृद्धि हो तो हमारी आधारित संरचना में भी वृद्धि करना पड़ेगा और उसी अनुपात में हमारा देश भी वृद्धि करेगा। तो आज के लिए इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि यहाँ पर सारे Important Questions को मैंने सॉल्व करवा दिया है। Thanks, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। All the very best.